हलो एब्रिवन वेल्कम बेग तो स्वस्तिका एजुकेशन इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे सीडीपी के कोशन्स लेकिन डिसकशन शुरू करने से पहले मैं आप सबसे कहना चाहती हूँ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सबस सके तो आएए शुरू करते हैं हमारा आज का डिसकशन हमारा पहला कोशन है डाट वो डवलप्द दर थिमेटिक अप्रिशेशन टेस्ट जी हां जैसे कि हमसे पूछा गया है कि जो टी एटी है जिसकी फुल फॉर्म है थिमेटिक अप्रिशेशन टेस्ट वह किस ने discuss की थी उसमें भी हमने यह कोशन देखा था तो जैसे कि हमें पता है कि जो thematic appreciation test है वो एक तरह का प्रोजेक्टिव टेक्नीक है एक तरह की प्रोजेक्टिव टेक्नीक है जिसके थुरू हम personality को measure करने की कोशिश करते हैं तो आईए देख लेते हैं एक बार tat होता क्या है जैसे कि आप कुछ photos यहां पर देख सकते हो यह कुछ cards थे जो कि Maury और Morgan के द्वारा यूज किये गए थे जिसमें कि उन्होंने अपने patients या individuals के सामने इन cards को दिखाते थे और उससे इन cards के उपर एक story depict करवाने की कोशिश करते थे जिससे कहीं न कहीं हमारे जो individual थे उनकी personality हमें पता चलती थी तो यह थे Maury और Morgan और उन्हें दिया है हमें thematic appreciation test next जब बात personality की हो रही है तो हमें पता होना चाहिए जो personality होती है उसे हम दो तरह से measure कर सकते हैं एक होती है हमारी self report से और दूसरी होती है प्रोजेक्टिव technique से जैसे कि MMPI है that is mine sota multi phasic personality inventory वो एक तरह की self report होती है वहीं पे आपके Myers-Briggs type indicator है यह भी एक तरह की self report है जो measure करती है हमारी personality के trades को और आपके पास NEO PIR that is big five factor यह भी एक तरह की inventory है insect की personality questionary भी एक तरह की self report है जो की हमारे personality को measure करती है self report से मतलब यह है कि आपको question दे दिये जाएंगे और आपको वहां पे questions पे either true or fall यह tick or cross करके बताना है report देनी है कि आप जो questions है उनके बारे में क्या सोचते हो जबकि दूसरी तरफ हमारी आती है projective techniques projective techniques में generally क्या होगा जो examiner है यह psychologist है वो हमें कोई pictures दिखाता है और उन pictures को देखके हमने उन picture से related जो भी चीज हमारी माइंड में चल रही होती है वो हमें वहां पे बतानी होती है तो ऐसी techniques को हम कहते है projective techniques और हमें ध्यान रखना है कि जो TAT है वो projective technique है personality को measure करने की और जबकि MMPI ये MBTI, NEO, ISAC की personality questionnaire ये सारी self report है या objective test है personality को measure करने के तो ये थे हमारे कुछ important point regarding personality and its test personality and its test next question है creative students जो creative students होते हैं वह क्या होते हैं option है a convergent thinkers b divergent thinkers c exorot या भी very hard working so the right answer is b divergent thinkers जी हां जैसा कि हमें पता है कि जो creative students या आप से question में gifted child पूछ ले gifted child तो वो सब जो होते हैं वो generally क्या होते हैं divergent thinkers हमारा next question है that the condition reflects action is related to इस पे आप दो words देखोगे एक है condition और एक है reflex action ये जो word है ये किसके साथ relate करता है option है a skinner, b kohler, c pavlov, d thondype जैसे कि हमें पता है कि जो सारे given psychologist यहां पे दिये गए हैं ये सबी जो हैं कहीं ना कहीं किसी ना किसी learning theory के साथ associated हैं इन्होंने किसी ना किसी ने कोई ना कोई learning theory हमें दी है तो इसमें पूछा हुआ है जो condition, reflex action है इनमें से कौन जो है उसके साथ related है so the right answer is c pavlov, जी हां जो हमारे pavlov हैं वो condition, reflex action के साथ relate करते हैं तो इस word को समझने से पहले हम ये देखेंगे कि reflex action होता क्या है तो जैसे कि हमें पता है और आप इस picture में देख सकते हो कि touch कर लेते हो तो जल्दी से without सोचे आपके हाथ जो है पीछे हट जाता है तो ऐसे action जिन पर हम एकदम किसी चीज़ को गरम चीज़ को touch करते हैं एकदम without सोचे हमारा हाथ पीछे हटता है या हमारी eyes blink कर रही है तो ये सारे किस चीज़ के example है एक reflex actions के example है तो कोशन में पूछा गया था कि जो conditioned reflex action के साथ कौन जूडा है तो हमने कहा पैबलॉब तो जैसे कि आप देख सकते हो कि जो पैबलॉब थे उन्होंने क्या किया पहले जैसे कि unconditioned stimulus जो कि food है तो dog जब अपने unconditioned stimulus को देखता था तो उसका जो मुझ से saliva secret शुरू करना हो जाता था लेकिन जैसे ही बैल बसती थी तो उसे कोई फरक नहीं पढ़ता था लाइक क्या हो रहा है यह कम की बात है जब dog की conditioning नहीं किये तो धीरे धीरे during conditioning क्या हुआ जो food प्लस बैल को इकठे जो dog की सामने पेश किया गया तो देखा गया कि जो dog था जब वो खाने को देखके saliva secret करता था वो एक तरह क्या हमसार reaction था reflex action तो क्या नाम जो है जो ball और sorry food और बैल को associate किया गया तब भी dog के मुझ से क्या रहा था saliva आ रहा था लेकिन कुछ after conditioning जब इसकी काफे दिनों तक महीनों तक conditioning की गई dog की तो देखा गया कि जब single एक बैल को जब हम विसल करते थे तो dog जो है automatically अपने मुझ से saliva secret कर देता था और इस तरह के response को हम क्या कहते हैं condition reflex action condition, reflex, action reflex action तो हो रहा था लेकिन यहां पर किसको food को देख के नहीं हो रहा था किसके वाज सुनकर ही उसके मुझ से saliva secret होना शुरू हो गया था that is whistle तो आपको ध्यान रहतना है जो conditioned reflex action term है वो conditioned reflex action वो किसके साथ associate करती है that associated with Ivan Pavlov और Ivan Pavlov ने हमें दी है classical conditioning theory in 1897 और Ivan Pavlov जथे हमारे बिलॉंग करते थे रशिया से कहां से बिलॉंग करते थे रशिया से तो यह थे कुछ important point regarding Ivan Pavlov और उनकी classical conditioning यह आप कह सकते हो एक term है conditioned reflex action किसके साथ associate करती है Ivan Pavlov यह कुछ important बात है आपको इनकी regarding याद रखनी है हमारा next question है Adlo science is a period of great, stern, strange, storm and strife, who said this जैसे कि हमने पिछले वीडियो में भी इस अप्रिवीट को काफी बार डिसक्स किया है but option देख लेते है A. Herlock, B. Stanley Hall, B. Jashel D. Woodward So the right answer is Stanley Hall जैसे कि हमने इस अप्रिवीट को पिछले अपनी वीडियो में भी डिसक्स किया है कि हमें कीवर्ड याद रखने है that is strain, stress and storm जो hall में, generally हम hall में बैठे हैं और क्या आ गया वहां पर? Storm आ गया जिसकी वज़े से क्या हो गया? Stress हो गया तो जो Stanley Hall थे उनका मानना था कि जो adolescence period होता है वो है एक बहुत great strain और stress और storm का क्या रहते है हमारा period रहता है so the right answer is Stanley Hall right हमारा next question है who was the founder of psychoanalytic theory of motivation? जो psychoanalytic theory of motivation है उसके founder कौन है? option है A. Hull B. MC. Doggle B. Friud D. Mashlow so the right answer is Friud जी हां जैसे कि हमें पता है जो Friud है वो founder of psychoanalysis है तो उन्ही नहीं हमें psychoanalytic theory of motivation दी है हमारी personality के 3 structures होते है that is id, ego and superego यह जो concept है id, ego, superego यह भी हमें किसने दिया है? the right answer is Sigmund Friud right और यहीं पर इन्होंने बताया है जो id होता है वो हमारा reserve wire होता है desire का that id is the reserve wire of desires और यह जो id component होता है हमारा वो mainly कहां पर lie करता है in the unconscious level जो हमारा unconscious mind का maximum part होता है वो id द्वारा occupy होता है और id में जो हमारी basic impulses रहती है जैसे sex, aggregation, aggression seeking, immediate, gratification है ना? दूसरों को खुश करने के लिए और यह कहां पर operate करती है unconscious level पे according to Friud Friud ने हमें दो terms भी दी है that is Eros and Thentos है ना? तो उनके according जो Eros है वो एक life instinct है इस instinct के जरिए कोई भी जो individual है वो अपना survival को possible करवा पता है और यह से से हम social corporation करते हैं procreation करते हैं reproduction करते हैं यह सारा जो हमारा procedure चलता है यह चलता है हमारा life instinct से जबकि जो हमारा Thanatos है जिसे हम death instinct कहते हैं वो basically basic cause होता है aggression का हमारे risk taking behavior के लिए और relieving trauma के लिए तो यह कही न कहीं हमारे को relate करती है that the psychoanalytic theory of motivation से और आपको ध्यान लखना है जो segment fluid है उन्होंने हमें दी है psychoanalytic theory of motivation और segment fluid के बारे में कुछ important points जा लेते हैं that he aastron neurologist थे इन्होंने found किया था school of psychoanalysis इन्होंने हमें theory दी है theory of psychosexual development इन्होंने personality को three components में divide किया है that is id, ego, super ego और उन्होंने book लिकी थी interpretations of dream और इन्होंने एक term coin की है that is audipus complex और eros और thanatos भी इनके द्वारा दिये गए दो words है right eros को हम कहते है life instinct जबकि thanatos को करते है that instinct तो यह थे कुछ important points regarding segment fluid हमारा next question है in introspection method observation is done by जो introspection method है जो कि oldest method है अपने अपने आपको observe करने का right तो वो जो है किसके द्वारा की जाता है a. others b. animals b. self d. theirs so the right answer is self जी हाँ जो introspection method होता है वो self observation का सबसे oldest method है हमारा next question है then the kohler developed जो kohler थे उन्होंने इन में से क्या develop किया था a. s. ar bond theory b. inside theory c. field theory d. condition theory so the right answer is b. inside theory जी हाँ जैसा कि हमें पता है कि wolf gang kohler ने हमें दीती inside theory of learning र. और inside theory of learning में उन्होंने experiment किया था चिपैंजी पे जिसका नाम था सुल्तार और आप उसकी picture भी देख सकते हैं ये है हमारी insightful learning जो कि दी गई थी हमारी mainly wolf gang kohler के द्वारा जिस पे उन्होंने chipanji के उपर अपना experiment किया था जिसका नाम था सुल्तार और आप जो हो kohler को kohalberg के साथ confused नहीं करेंगे क्योंकि kohalberg ने दी है हमारी theory of moral development जबकि kohler ने दी है हमारी theory of insightful learning ये दो अलग-अलग psychologists हैं जिन्होंने अलग-अलग चीज़ों पे अपना काम किया था according to thompson and lipsit in normal child language development is up to according to thompson and lipsit जो normal बच्चा होता है उसकी language development कितनी तक हो जाती है option है 1900 words b 2100 words c 1800 words d 1600 words so the right answer is that is 2100 words 2100 words जो है हमारा इस question का right answer है next question है social developments mean attaching maturity in social relationship आप देखोगे दुबारा ये एक attribute है और आपको ध्यान रखना है कि attributes से related हमसे बहुत सारे question पूछे जाते हैं तो ये बोर रहे है कि जो social development है उसका मतलब है कि जो हमारे social relationships है हम उनके साथ attach हो जाए maturity में तो ये जो attribute था ये किसके द्वारा दिया गया था option है A. Harlock B. Wanner C. Sorsan Yadhi Kundu so the right answer is A. Harlock जी हाँ ये जो हमारे पस attribute है given attribute ये हमें दिया था Harlock ने हमारा next question है that IQ level of gifted children according to termon is again important question and most repetitive question और मैं कहूंगे super important question ये जो इसका termon का IQ की range के एक table बनता है वो आपके tips पे आपको याद होना चाहिए क्योंकि हर साल TAT में किसने किसी एक्जाम में ये question पूछा जाता है either HP TAT arts का हो medical का हो या non-medical का तो आपको जो है इसका जो termon ने दिया है IQ range के table उसको आपको पूरी तरह अच्छे से याद होना चाहिए उन्हें हम consider करते हैं as a gifted children so the right answer is IQ is above 120 आए टर्मन का एक बार जो IQ level की range है उसको देख लेते हैं ये देखिए ये है हमारे IQ range का table ऐसे बच्चे जिनका IQ 120 से अबब होता है वो superior काउंट किया जाते हैं और हम उन्हें generally consider करते है as a gifted children ऐसे बच्चे क्या होते हैं gifted children और जबकि 110 से लेके 119 तक जो बच्चा रहते है वो high average रहते है और 90 से 109 तक जो होते है generally क्या रहते है average child रहता है तो ये जो आपका table है ये बहुत important है और हमें पता है कि जो term थी ना IQ that was coined by William Stern that it is coined by the William Stern आपको confused नहीं होना है IQ test और IQ term को किसने coin किया था IQ test हमें दिया है Alfred Bennett ने और जबकि जो term coin की गई है हमारी वो की है William Stern ने हमारा next question है that in severe hearing loss hearing power is lost by अगर किसी व्यक्तिक कान में सुनने की जो शमता है वो खतम हो जाती है या severely damage हो जाती है तो हमें कितने hearing power जो है हमारे lost होते हैं किस range के बीट में so the right option है 60 to 75 decibels V 40 to 60 decibels C 30 to 40 decibels या D 20 to 30 decibels so the right answer is 40 to 60 decibels जी हां अगर किसी person की severe hearing loss हो जाती है तो वो जो हमारी 40 से 60 decibels की सुनने की शमता है वो कही न कहीं क्या हो जाती है lost हो जाती है तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं हमारी next वीडियो में जिसमें हम करेंगे अपना 2017 के question को discuss तब तक के लिए thanks for watching the video अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें thank you